हेलो गाइस, स्वागत है आपका citizenz चैनल पर। और आज हम वापस अपनी रूट्स पर जा रहे हैं। आज आप देखने वाले एक underrated slasher मूवी जिसका नाम है High Tension. ये एक फ्रेंच मूवी है जो कि 2003 में रिलीज हुई थी और फ्रेंच में इसका नाम है hautetension. इसके राइटर और डायरेक्टर हैं अलेक्जेंड्रे एजा, जिन्होंने the hills have eyes, Horns और क्रॉल जैसी मूवी भी डायरेक्ट की हैं। लेकिन ये सब मूवीज डायरेक्ट करने का मौका इन्हें इसी फिल्म की वजह से मिला। एजा को इंटरनेशनली फेमस करने वाली फिल्म यही है। इस फिल्म की यूएसबी है इसकी एंडिंग, जो कि बहुत ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड है, तो उसके लिए तैयार रहना। और ऐसी यूनिक और रेयर मूवीज देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन जरूर से ऑन कर लो, ताकि मुझे वीडियो बनाने की मोटिवेशन मिलती रहे और आपको वीडियोस की नोटिफिकेशन। एंडिंग के अलावा भी ये मूवी बहुत खास है क्योंकि ये slashers को homage देती है। अलेक्जेंडर एजा जिन मूवीज को देखकर बड़े हुए हैं, उन्हीं से इंस्पायर होकर उन्होंने ये फिल्म बनाई थी। तो फिल्म में जो भी रेफरेंसेस होंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा और फिल्म से जुड़े फैक्ट्स तो बताऊंगा ही। तो ज़्यादा देर ना करते हुए जल्दी से स्टोरी स्टार्ट करते हैं। मूवी के स्टार्ट में हम एक लड़की को देखते हैं जो कि जंगल में भाग रही थी। वो बुरी तरह इंजर्ड थी और साफ पता चल रहा है कि वो किसी से बचकर भाग रही है। वो किसी तरह रोड तक पहुंचती है और एक कार को रोककर मदद मांगती है और तभी वो जाग जाती है। इस लड़की का नाम है मरी और ये अपनी बेस्ट फ्रेंड एलेक्स के साथ एलेक्स के पेरेंट्स के घर पर जा रही है। कार में सोते वक्त ये सपना देख रही थी। मरी एलेक्स को अपने इस सपने के बारे में बताती है। वो कहती है कि वो सपने में किसी से बचकर भाग रही थी और उसका पीछा और कोई नहीं बल्कि वो खुद ही कर रही थी। ये बहुत ही अजीब सपना था, लेकिन था तो सपना ही। और ये सीन भी कई सारे slashers को homage देता है, क्योंकि आपने कई slasher में देखा होगा कि लड़की जंगल से भागते हुए रोड तक पहुंचती है और एक कार रोककर उससे मदद मांगती है। अब इसका आउटकम हर मूवी में अलग होता है। कई केसेस में लड़की बच जाती है, लेकिन ज़्यादातर में ड्राइवर मारा जाता है। तो ये था पहला रेफरेंस। एलेक्स अपने घर से दूर रहती है और वीकेंड पर वो अपनी फैमिली से मिलने जा रही है। हमें उसकी फैमिली भी दिखाई जाती है और वो भी एलेक्स से मिलने के लिए एक्साइटेड थे। हम देखते हैं कि उनके घर के पास ही एक अजीब सा ट्रक खड़ा था और उसमें एक आदमी बैठा था जो कि खुद को सेटिस्फाई कर रहा था एक लड़की के कटे हुए सर से। वो उस सर को वहीं पर फेंक कर चला जाता है। और आप में से कई सारे लोग समझ गए होंगे कि ये ट्रक किसका रेफरेंस है। अगर नहीं समझे तो मैं बता देता हूँ। ये रेफरेंस है मूवी जीपर्स क्रीपर्स का। उसमें क्रीपर कुछ ऐसा ही ट्रक चलाता है। रात हो चुकी थी और एलेक्स और मरी अभी तक घर नहीं पहुंचे थे। टाइम बचाने के लिए वो मेन रोड से अपनी कार कच्चे रास्ते पर ले लेते हैं। एलेक्स के मुताबिक वो एक शॉर्टकट था और मेरे मुताबिक ये रेफरेंस है the hills have eyes का, जिसमें फैमिली टाइम बचाने के लिए कच्चे रास्ते पर कार मोड़ लेती है। उस रास्ते पर थोड़ी दूर जाते ही एलेक्स को कॉर्नफील्ड में कुछ दिखाई देता है। वो जल्दी से कार रुकवा देती है और उसे देखने जाती है। उसके पीछे मरी भी उस कॉर्नफील्ड में घुस जाती है, लेकिन एलेक्स उसे नहीं मिलती। वो बहुत ज़्यादा घबरा चुकी थी। तभी उसे कार स्टार्ट होने की आवाज़ सुनाई देती है। वो जल्दी से बाहर भागती है और देखती है कि वो एलेक्स थी। ये एलेक्स का घटिया सा प्रैंक था। फाइनली वो एलेक्स के घर पहुंचते हैं। एलेक्स की फैमिली में थे उसकी मॉम, उसके डैड डैनियल, उसका छोटा भाई टॉम और उनका डॉग हेंड्रिक्स।
एलेक्स मरी को अपने घर का एक क्विक टूर देती है और क्योंकि रात बहुत ज़्यादा हो चुकी थी इसलिए अपनी फैमिली से मिलकर एलेक्स अपने रूम में जाकर सो जाती है। लेकिन मरी को नींद नहीं आ रही थी। वो स्मोकिंग के लिए बाहर जाती है। वापस अपने रूम में आकर वो आराम से म्यूजिक सुन रही थी। तभी उनके घर की डोरबेल बजती है। डैनियल जाकर चेक करता है और दरवाजे पर था वही स्ट्रेंज killer. वो सीधा डैनियल के चेहरे पर एक रेजर दे मारता है और ये सब मरी भी ऊपर से देख रही थी। वो killer उनके घर में घुस जाता है और सबसे पहले वो उनके डॉग को मार देता है। इसके बाद वो डैनियल के फेस को स्टेयरकेस में फंसाता है और एक बुक केस से उसका सर धड़ से अलग कर देता है। इस सब नॉइस से एलेक्स की मॉम जाग जाती है। वो डैनियल को ढूंढते हुए नीचे आती है और उसे डैनियल की डेड बॉडी मिलती है। डेड बॉडी के पास खड़ा था वो killer, जो कि अब उसकी तरफ बढ़ रहा था। एलेक्स की मॉम की चीखें सुनकर मरी और भी ज़्यादा घबरा जाती है, लेकिन पैनिक करने के बजाय वो समझदारी से काम लेती है। वो उस गेस्ट रूम को जल्दी से अरेंज कर देती है ताकि ऐसा लगे जैसे उसमें कोई रह ही नहीं रहा और killer को लगे कि उस घर में उस फैमिली के अलावा कोई नहीं है। वो जल्दी से सब कुछ अरेंज करके बेड के नीचे छुप जाती है। killer उस रूम में आता है और सब कुछ अनटच देखकर उसे भी यही लगता है कि वो रूम खाली पड़ा है, इसलिए वो चुपचाप वापस चला जाता है। वहां से निकलकर वो सीधा जाता है एलेक्स के रूम में। इतने में मरी एलेक्स के पेरेंट्स के रूम में जाकर फ़ोन ढूंढने लगती है, लेकिन तभी वहां कोई आ जाता है और जल्दबाजी में उसे अलमारी में छुपना पड़ता है। वो एलेक्स की मॉम थी जिसमें अभी भी कुछ सांसें बाकी थी, लेकिन उसके पीछे पीछे वो killer भी वहां पहुंच जाता है और वो उसका गला काट देता है। ये सब मरी के सामने हुआ था और इसको देखकर उसकी क्या हालत थी है तो आप समझ ही सकते हो। उस killer के जाने के बाद मरी बाहर निकलती है और देखती है कि एलेक्स की मॉम अभी भी जिंदा थी और वो कुछ कहना चाह रही थी। वो कह रही थी वाई, और इससे ज़्यादा वो कुछ भी नहीं कह पाती। मरी जल्दी से एलेक्स के रूम में जाती है और देखती है कि killer ने उसे बांध रखा था। वो उसे फ्री करने की कोशिश करती है, तभी उन्हें टॉम की आवाज़ सुनाई देती है। वो घर से निकलकर कॉर्नफील्ड्स में भाग गया था, लेकिन killer शॉटगन लेकर उसका पीछा कर रहा था और टॉम भी उससे बच नहीं पाता। एलेक्स की पूरी फैमिली मर चुकी थी और क्लियरली वो killer उसे मारना नहीं चाहता था। एलेक्स की हालत भी बहुत बुरी हो चुकी थी। मरी उसे हौसला देती है और वो जल्दी से नीचे जाती है फ़ोन ढूंढने के लिए। उसे फ़ोन मिल जाता है, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं था क्योंकि killer ने पहले ही फ़ोन लाइन काट दी थी। वो killer एलेक्स को ले जाकर अपने ट्रक में डाल देता है। मरी किसी भी कीमत पर एलेक्स को बचाना चाहती थी। वो किचन में से एक बुचर नाइफ उठा लेती है और इसका शोर वो killer भी सुन लेता है। वो एक बार और घर को चेक करने जाता है। इतने में मरी चुपचाप एलेक्स के पास पहुंच जाती है, लेकिन वो उसे फ्री नहीं कर पाती और वो killer वापस आ जाता है। मरी बिल्कुल तैयार थी उस पर हमला करने के लिए, लेकिन वो killer उसके सामने नहीं आता। वो बैक डोर बंद करके लॉक कर देता है। उसे नहीं पता था कि मरी भी अंदर है। वो ये सोच रहा था कि ट्रक में सिर्फ एलेक्स है। तीन लोगों का ब्रूटली मर्डर करके वो बड़े आराम से वहां से निकल जाता है। अपनी फैमिली की डेथ से एलेक्स बहुत ज़्यादा दुखी थी। वो बस रोए जा रही थी और उसके रोने की वजह से मरी भी killer की नज़र में आ सकती थी। वो एलेक्स को शांत करती है और उसे हौसला दिलाती है कि वो सही सलामत वहां से निकल जाएंगे। मरी उस ट्रक के दरवाजे का लॉक तोड़ने की कोशिश करती है और वो कामयाब भी हो जाती है। अब उसे सही मौके की तलाश थी और वो मौका भी उसे मिल जाता है। वो killer एक गैस स्टेशन पर रुकता है। ये उनका आखिरी मौका था और इसे वो गंवा नहीं सकते थे।
मरी एलेक्स को वो बुचर नाइफ दे देती है और चुपचाप ट्रक से बाहर निकलकर स्टोर की तरफ बढ़ने लगती है। अब तक आपको पता चल ही गया होगा कि फिल्म का नाम High Tension क्यों है। मरी किसी तरह killer से बचकर स्टोर में पहुंच जाती है और वो वहां के वर्कर को पुलिस बुलाने के लिए कहती है। इससे पहले कि वो कुछ समझ पाता, वो killer भी अंदर आ जाता है। मरी भी जल्दी से छुप जाती है। जब वो killer काउंटर पर आता है तो वो वर्कर उसके हाथों पर लगा खून देख लेता है और उसे सब कुछ समझ आ जाता है। वो धीरे से अपनी गन उठा रहा था, तभी वो killer उससे विस्की की एक बॉटल मांगता है। वो वर्कर बिल्कुल नॉर्मल रहने का ट्राई करता है और उसके लिए विस्की लेने जाता है, लेकिन वो killer उसके हाव भाव समझ चुका था और वो उसे भी मार देता है। ये रेफरेंस है the shining के फेमस एक्स मर्डर का। killer को शक हो चुका था कि वो वर्कर किसी को छुपा रहा था। वो लाइट बंद करके उस पूरे स्टोर को छानने लगता है। उससे बचने के लिए मरी जल्दी से जाकर वॉशरूम में छुप जाती है और ये रेफरेंस है मेनियक मूवी का। खैर वो मरी को नहीं ढूंढ पाता और टाइम वेस्ट ना करते हुए वो जल्दी से वहां से निकल जाता है। उसके जाते ही मरी पुलिस को इन्फॉर्म करती है और उस वर्कर की गन और कार लेकर उसके पीछे निकल जाती है। मरी को कुछ दूरी पर ही वो ट्रक मिल जाता है और वो चुपचाप उसका पीछा करती है। कुछ दूर जाकर वो killer मेन रोड से उतर जाता है। मरी भी हेडलाइट्स ऑफ करके उसका पीछा करती रहती है, लेकिन आखिर में वो उसे खो देती है। उसे समझ नहीं आता कि वो ट्रक कहाँ गया। तभी उसके पीछे लाइट्स जलती हैं और वो देखती है कि वो ट्रक उसके पीछे था। killer ने उसे नोटिस कर लिया था। मरी जल्दी से वो गन उठाती है, लेकिन उस गन में गोलियां ही नहीं थी। गोलियां थी उस killer के हाथ में, यानी कि ये सब उसका प्लान था। उसने वॉशरूम में मरी को देख लिया था और क्योंकि एलेक्स के घर में उसकी फोटो थी, इसलिए killer ने उसे पहचान लिया होगा। यहाँ में killer की स्मार्टनेस का अंदाजा हो जाता है। अब मरी कुछ नहीं कर सकती थी, इसलिए वो कार को फुल स्पीड पर चलाने लगती है और इसी चक्कर में उसकी कार क्रैश हो जाती है। उसे पता था कि killer उसके लिए आएगा, इसलिए वो किसी तरह कार से निकलकर दूर जाकर एक ग्रीन हाउस में छुप जाती है। killer उसे ढूंढने आता है, लेकिन अब वो बहुत छुप चुकी थी। अब कुछ करने का टाइम था। वो अपने लिए फैन से एक हथियार बनाती है और खुद killer को ढूंढने लगती है, लेकिन killer भी बहुत शातिर था। वो उसे पीछे से दबोच लेता है और उसका दम घोटकर उसे नीचे गिरा देता है। अब वो उसे खत्म करने वाला था, तभी वो एक पत्थर से उसका सर फोड़ देती है। इसके बाद वो अपने हथियार से उस पर हमला करती है और तब तक उसे मारती है जब तक उसे यकीन नहीं हो जाता कि वो मर चुका है। उसे मारने के बाद ही वो चैन की सांस लेती है। उधर पुलिस भी गैस स्टेशन पर पहुंच जाती है। वो वहां की सीसीटीवी फुटेज चेक करते हैं और उन्हें killer का पता चल जाता है, जो थी मरी। जी हाँ, यही है इस फिल्म का unexpected twist. असल में कोई killer था ही नहीं। एलेक्स की पूरी फैमिली को मरी ने ही मारा है। तभी एलेक्स की मॉम ने मरते वक्त उससे कहा था वाई, और अब तक जो एलेक्स डर रही थी और रो रही थी वो सिर्फ मरी की वजह से। इसके बारे में हम थोड़ी देर में अच्छे से बात करेंगे। फिलहाल स्टोरी में आगे बढ़ते हैं। मरी खुश होते हुए एलेक्स के पास पहुंचती है क्योंकि उसने killer को मारकर एलेक्स को बचा लिया था। असल में अपनी दूसरी पर्सनैलिटी के बारे में मरी को भी नहीं पता था। इसे स्प्लिट पर्सनैलिटी डिसऑर्डर कहते हैं। अपरिचित तो सबने देखी है। वो एलेक्स को फ्री कर देती है और सोचती है कि एलेक्स बहुत खुश होगी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसने एलेक्स के सामने उसकी पूरी फैमिली की जान ली थी। मरी का कुछ भरोसा नहीं था कि कब वो अपनी दूसरी पर्सनैलिटी में आ जाए, इसलिए एलेक्स उसे स्टैब करके वहां से भाग जाती है। एंड गेस what, वो उसकी दूसरी पर्सनैलिटी को ट्रिगर कर देती है। अब killer मरी एक कॉन्क्रीट सॉ लेकर उसके पीछे भागती है और ये रेफरेंस है the Texas chainsaw massacre का।
एलेक्स एक रोड तक पहुंचती है और एक कार को रोककर उससे मदद मांगती है। अगर आपको याद हो तो ये फिल्म के स्टार्ट में मरी के सपने में हो चुका है और जैसा कि मैंने कहा था, मोस्ट ऑफ the films में ड्राइवर मरता है, इसमें भी बेचारे ड्राइवर को मरना पड़ता है। मरी अपनी सॉ से उसे काट देती है। अब बची थी एलेक्स। मरी सॉ को बिल्कुल उसके चेहरे के पास लाकर उससे कन्फेस करवाती है कि वो उससे प्यार करती है और यहाँ में मरी का मोटिव भी क्लियर हो जाता है। उसे एलेक्स से अफेक्शन था और ये अफेक्शन ही पागलपन में बदल गया। वो नहीं चाहती थी कि उसके अलावा एलेक्स का कोई और इस दुनिया में हो, इसलिए उसने ये सब किया। मरी कहती है कि वो उन दोनों के बीच किसी को नहीं आने देगी। तभी एलेक्स एक क्रोबार उसके आर पार कर देती है। इसके बाद सीन चेंज होता है और हम देखते हैं मरी को एक मेंटल हॉस्पिटल में, जहां वो बस यही दोहरा रही थी कि वो किसी को उनके बीच नहीं आने देगी। एलेक्स एक वन वे मिरर से उसे देख रही थी और कोई चांस नहीं था कि मरी उसे देख पाए, लेकिन हम देखते हैं कि वो एलेक्स की प्रेजेंस से बिल्कुल अवेयर थी और यहाँ ये मूवी एंड हो जाती है। तो जैसा कि आपने देखा, मूवी बिल्कुल एक नॉर्मल slasher की तरह जा रही थी। एक लड़की को किसी मेनियक ने पकड़ रखा था और दूसरी उसे बचाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन इस एंडिंग ट्विस्ट ने पूरी मूवी का विजन ही चेंज कर दिया। तो अब इसे थोड़ा समझ लेते हैं। फिल्म के स्टार्ट में मरी एक सपना देख रही थी कि वो खुद ही अपना पीछा कर रही है और फिल्म में एग्जैक्ट वही सेम चीज हमें दिखाई गई। ये क्लू था जो मैं पहले ही दे दिया गया था। प्लस शुरुआत से हम नोटिस कर सकते हैं कि मरी एलेक्स को पसंद करती थी, लेकिन एलेक्स इस बात से अवेयर नहीं थी। तो अब बात करते हैं कि किलिंग कैसे हुई। तो गैस स्टेशन वाली किलिंग तो आपने देख ही ली, बस इसी को ध्यान में रखते हुए हम बाकी किल्स को भी समझ सकते हैं। आपको याद होगा कि एलेक्स के सोने के बाद मरी बाहर स्मोक करने गई थी। उसके बाद वो अपने रूम में आकर म्यूजिक सुन रही थी। असल में वो वापस नहीं आई थी। उसने आकर डोरबेल रिंग की, डैनियल चेक करने आया और उसने दरवाजे पर मरी को देखा, लेकिन उसके कुछ भी समझ पाने से पहले ही मरी ने उसके चेहरे पर रेजर मार दिया। फिर अंदर आकर उसने उनके डॉग को मारा और फिर डैनियल को। फिर उसने रेजर से एलेक्स की मॉम पर अटैक किया। फिर वो एलेक्स के रूम में गई और उसने एलेक्स को बांध दिया। फिर उसने एलेक्स की मॉम का खेल खत्म किया और एलेक्स की मॉम मरते मरते उससे यही पूछ रही थी कि उसने ऐसा क्यों किया। इसके बाद उसने टॉम को मारा और जिस शॉटगन से उसने टॉम को मारा वो भी एक सीन में हमें उनके घर में ही रखी हुई दिखाई गई थी। तो ये सब पूरी तरह सेंस बनाता है। डायरेक्टर ने हमें बताने के बजाय सब कुछ दिखाया है, वो हमारे ऊपर है कि हमने क्या देखा। अगर हम डिटेल्स नोटिस करें तो हम खुद ही समझ सकते हैं कि मरी ने यह सब कैसे किया। जैसे घर में जाते एलेक्स ने मरी को एक क्विक टूर दिया था, जिससे मरी को पता चल गया था कि कौन सा कमरा किसका है और फोन्स कहाँ कहाँ पर हैं। और जो स्टार्ट में हमें killer का सीन दिखाया गया था उसका इस फिल्म से कोई लेना देना नहीं है। वो सिर्फ इसलिए दिखाया गया था क्योंकि हमें यकीन भी तो दिलाना था कि इसमें सच में एक killer है जो लड़कियों को किडनैप करता है अपनी सेटिस्फैक्शन के लिए। ये मूवी बहुत ज़्यादा सिमिलर है फेमस ऑथर डीन कूट्स की नॉवल इंटेंसिटी से, जिसके ऊपर 1997 में एक टीवी मिनी सीरीज भी बनी थी। और ये बात डीन को भी पता है। उन्होंने अलेक्जेंडर एजा को इसलिए सू नहीं किया क्योंकि उनकी नॉवल सिर्फ फिल्म के फर्स्ट हाफ में ही दिखाई गई है। पहले ये मूवी ऐसी नहीं थी। पहले ये पूरी तरह मरी का विजन होने वाली थी, यानी हमें पता नहीं चलता कि मरी ही killer है। वो killer को मारकर एलेक्स को बचा लेती, लेकिन बाद में वो हमें हॉस्पिटल में हथकड़ियों में दिखाई जाती, जिससे हमें कुछ भी पता नहीं चलता और कंफ्यूजन में ही ये मूवी एंड हो जाती, क्योंकि मूवी के जो भी रियल वर्जन थे वो हमें दूसरी फिल्म में दिखाए जाते और ये बहुत ज़्यादा अच्छा होता ऑडियंस के लिए। हमें पता चल पाता कि मरी ने कैसे सब कुछ किया, लेकिन बजट की वजह से ऐसा नहीं हो पाया और हमें एंड में ही ट्विस्ट दिखा दिया गया। तो अब बात करते हैं इस मूवी से जुड़े इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में।
कार ड्राइवर के मर्डर के वक्त कैमरा पर बहुत ज़्यादा खून गिर जाता है। ये एक एक्सीडेंट था, लेकिन डायरेक्टर को इतना ज़्यादा पसंद आया कि उन्होंने इसे फिल्म में इंक्लूड कर लिया। इस सीन की शूटिंग में जो कैमरा यूज़ किया गया था उसमें इतना ज़्यादा फेक ब्लड भर गया था कि जब उसे दूसरी फिल्म की शूटिंग के लिए यूज़ किया गया तो फोकस करते वक्त उस कैमरा में से फेक ब्लड निकला। एलेक्स के घर के लिए 4 डिफरेंट लोकेशन को यूज़ किया गया था, लेकिन सेट ड्रेसिंग और एडिटिंग इतनी ज़्यादा अच्छी की गई है कि वो एक ही लोकेशन लगती है। एलेक्स के घर का एक्सटीरियर शॉट जो आपने देखा, असल में वो एक मिल है जिसे प्रोडक्शन ने फिल्म के लिए क्लीन किया था। जंगल में भागने वाले जितने भी सीन्स थे उनमें एक्टर्स को बहुत ज़्यादा परेशानी हुई थी क्योंकि वो नंगे पैर थे और ऊपर से सर्दी का मौसम था। ये फिल्म साउथ फ्रांस में सेट है, लेकिन इसे पूरी तरह रोमानिया में शूट किया गया है क्योंकि मूवी का बजट बहुत कम था और इसे 36 दिनों के अंदर ही शूट कर लिया गया था। जो भी आपने ट्रक के अंदर के सीन्स देखे वो एक गैरेज था। मरी का रोल करने वाली एक्टर्स ने एक थाई बॉक्सर के साथ ट्रेनिंग की थी ताकि वो इस रोल के लिए शेप में आ सके और कार चेस सीन में ज़्यादातर स्टंट ड्राइविंग उन्होंने खुद की है। killer ने जो कपड़े पहने थे उनके पीछे लिखा था एज एंड फ्रेरेस। ये डायरेक्टर अलेक्जेंडर एजा का रेफरेंस है। जिस सीन में एलेक्स मरी को प्रैंक करती है, असल में उस सीन में मरी को कॉर्नफील्ड के बीच में killer का ट्रक दिखने वाला था, लेकिन बाद में शॉट को फिल्म से हटा दिया गया। पहले ये फिल्म पूरी तरह एलेक्स के घर के अंदर ही बेस्ड होने वाली थी, लेकिन स्टोरी में कुछ और लोकेशन की डिमांड थी, इसलिए डायरेक्टर ने इसे एक्सपेंड किया, लेकिन फिर भी पूरी फिल्म एक शाम पर बेस्ड है। मूवी के स्टार्ट में जो killer का सीन दिखाया जाता है उसमें killer जिस लड़की का सर गिराता है वो बिल्कुल एलेक्स लगती है, लेकिन डायरेक्टर ने कहा है कि वो कोई और लड़की है। तो ये थे इस फिल्म से जुड़े इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। अगर आपको ये वीडियो और मेरे एफर्ट्स पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक और एक कमेंट जरूर करना, और ऐसी और यूनिक वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पर सेट कर लो ताकि टेंशन हाई होने से पहले आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। लेटेस्ट मूवी न्यूज़ और फैक्ट्स जानने के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो, वहाँ आपको बहुत कुछ एक्स्ट्रा जानने के लिए मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए सबको बाय।